गुड मॉर्निंग बच्चों। पिछले लेक्चर में हम लोग देखे थे सिंथेटिक फाइबर्स में different type of synthetic fibres, उसमें से हम लोग पढ़े थे rayon, nylon, polyester, terrycot, terylene etcetera. But आज हम लोग डिस्कशन करेंगे प्लास्टिक्स। तो आज का युग युग को हम लोग plastic का एरा बोलते हैं, क्योंकि we are familiar with many plastic articles use every day. बहुत सारे plastic आर्टिकल हम लोग आज का डेट में यूज कर रहे हैं। तो ये सारे plastic आर्टिकल का नाम तुम लिस्ट बना सकते हो, सब देखे हो। तो plastic is also it is also a polymer like the synthetic fibre. Synthetic fibre जैसा plastic भी एक पॉलीमर है। All plastics do not have the same type of arrangement. सारे plastic का अरेंजमेंट जो है, पॉलीमर का अरेंजमेंट है, सेम टाइप ऑफ अरेंजमेंट नहीं है। In some it is linear, whereas in others it is cross linked. यहाँ देखो, आपको यहाँ ये पिक्चर में यहाँ देखिए, plastics are also the polymers. Plastic भी सिंथेटिक फाइबर जैसा एक पॉलीमर है। तो पॉलीमर में ये सब यूनिट है, आप लोग देखिए एक दो, ये सब बहुत several units. So see here, ये यूनिट है, ये एक यूनिट है, दो यूनिट, तीन यूनिट, चार unit, several units are join in a linear fashion. Linear fashion मतलब एक स्ट्रेट चेन के फैशन में कनेक्टेड है। तो इसीलिए इसको इस तरीके अरेंजमेंट ऑफ plastic का मॉलिक्यूल को हम लोग कहेंगे लीनियर प्लास्टिक्स। बट इस तरीका देखो चेन फैशन में ये एक plastic का मॉलिक्यूल है, plastic का पॉलीमर है, इसमें plastic का मॉलिक्यूल जो है, मोनोमर्स जो है वो चेन में अरेंज है। ये देखो यहाँ चेन, चेन होकर यहाँ से चेन निकलता है, यहाँ से चेन निकलता है, एक मॉलिक्यूल के साथ चार चार, एक मॉलिक्यूल के साथ चार मॉलिक्यूल, तीन, एक दो तीन चार चार मॉलिक्यूल जुड़ता है। तो इसलिए चेन फैशन में ये है, इसलिए इसको हम लोग कहेंगे क्रॉस लिंक्ड अरेंजमेंट्स। तो प्लास्टिक्स हैज टू, यहाँ हम लोग कहेंगे plastic में आप देखेंगे, so all plastics uh, they do not have the same type of arrangement of units. In some it is linear, whereas in others it is cross-linked. Plastic articles are available in all possible shapes and sizes. Plastic article बहुत सारे पॉसिबल शेप और साइज में देखने को मिल, मिलता है और मिलता भी है। अभी हम लोग देखेंगे this fact is that plastics is, uh, plastic is easily moldable, that, uh, that is that can they can be shaped in any form. Plastic different shape में मिलता है, इसका मतलब है They are easily mouldable, mould कर सकते हैं इसको, हीट करके मेल्ट करके डिफरेंट शेप दे सकते हैं, तो इसीलिए इसको हम लोग कहते हैं mouldable. Plastic is easily mouldable, that can be, that is, they can be shaped in any form. Plastic can be recycled, reused, colored, melted, rolled into sheets और मेड इनटू वायर्स। plastic को रिसाइकिल कर सकते हैं, रीयूज कर सकते हैं, कलर भी कर सकते हैं, मेल्ट कर करके डिफरेंट शेप बना सकते हैं, रोल करके डिफरेंट सीट बना सकते हैं और वायर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ देखिए आप डेली यूज जो हम लोग करते हैं, डेली यूज में plastic का क्या कहाँ कहाँ यूज होता है। देखो plastic का कुर्सी है, plastic का चेयर, plastic का बकेट, plastic का टम्बलर, plastic का toys, so various articles made of plastics. अब हम लोग देखेंगे कि plastic का एग्जाम्पल एक पॉलीथीन। तो poly, polythene it is the polymer of ethylene. Poly plus ethene और poly plus ethylene is an example of a plastic. It is use for making commonly use polythene bags. जो पॉलीथीन बैग आजकल डेट में हम लोग यूज करते हैं, कंटे-, पॉलीथीन कंटेनर है, पॉलीथीन बैग है, तो वो इसी प्रोसेस से बनता है। इथिलीन इथिलीन मॉलिक्यूल जोड़ के पॉलीइथिलीन बनता है। Polymerization of the ethylene molecule, ethylene molecule को जोड़ जोड़ के पॉलीइथिलीन बनता है, समझे। <clears throat> Some plastics, uh, plastic articles can, uh, bend easily while some break when forced to bend. तो याद रखना बच्चों, some plastic articles can bend easily. कुछ plastic आर्टिकल जो है वो आसान से बेंड हो जाता है, बेंड हो जाता है, टूट भी जाता है। सो these plastics, uh, जो इजीली बेंड हो, बेंड हो जाता है, ब्रेक हो जाता है, टूट जाता है, when force to bend, तो बेंड किया जाएगा तो बेंड हो जाएगा, टूट जाएगा। उस तरह का plastic को हम लोग कहेंगे thermoplastics. When, whenever we add hot water to a plastic bottle, it gets deformed. Such plastics which gets deformed easily on heating and can be bent easily are known as thermoplastics. जो plastic आसान से, आ, क्या हो जाता है, मेल्ट हो जाता है, बेंड हो जाता है, डिफॉर्म हो जाता है, such plastics are called as the thermoplastics. तो एग्जाम्पल ऑफ थर्मोप्लास्टिक्स यहाँ देखिए रेड कलर में अंडरलाइन किया गया है। Polythene and PVC are some of the examples of thermoplastics. Polythene जो बताया था, polythene bag and PVC polyvinyl chlorides. Polyvinyl chlorides are the some examples of plastics. These are use for manufacturing of toys. ये पीवीसी आप लोग देखे होंगे, जो पाइप जो है चापाकल में जो पाइप यूज करता है, करते हैं plastic pipe, these are the polyvinyl chloride pipes, PVC pipes. कभी कभी देखे होंगे वाटर सप्लाई के लिए जो चैनल सब बनता है, वाटर सप्लाई के लिए जो पाइप बिछाया जाता है, तो वो पाइप सब plastic से बनता है। These are also PVC pipes, PVC.
Polythene and PVC are the some examples of thermosetting plastics. These are used for manufacturing of the toys, combs, various types of containers. ये बहुत सारे plastic कंटेनर बनाने में, टॉयज बनाने में, कॉम्ब बनाने में, ये सब ये थर्मो, थर्मोप्लास्टिक को यूज करते हैं। In the other hand, some plastics which when molded once cannot be softened by heating. कुछ ऐसे भी प्लास्टिक्स है जो कि एक बार उसको मोल्ड कर देने के बाद, रिस एक बार सेप, सेप कर देने के बाद, they can not be softened, वो सॉफ्ट नहीं होता है, नरम नहीं होता है बाय हीटिंग ऑल्सो। अगर हीट करेंगे, प्रेस फोर्स अप्लाई करेंगे तो वो सॉफ्ट नहीं होता है। These are called the thermosetting plastics. Examples of thermosetting plastics are Bakelites and melamine. Bakelites is and melamine, these are the good examples of thermosetting plastics. But thermoplastic का एग्जाम्पल क्या क्या था? Polythene and PVCs. अब हम लोग देखेंगे ये Bakelites is a poor conductor of heat and electricity. It is used for making electrical switches, handles of various utensils etcetera. तो बेकेलाइट का यूज कहाँ कहाँ होता है ना? Bakelites are the strong plastics, melamine is also strong plastics which are come under the category of thermosetting plastics. ये plastic से आसान से बेंड नहीं होता है। These are the heat resistant and electricity resistant. It is use for making electrical switches. Bakelite को हम लोग यूज करते हैं इलेक्ट्रिकल स्विच बनाने में। है इलेक्ट्रिकल स्विच बोर्ड में जो स्विच लगता है, सॉकेट लगता है, देखे होंगे, तो वो सॉकेट और स्विच बनाने में electrical switches, handles of various utensils, जैसे कुकर का हैंडल, यहाँ नीचे दिया गया कुकर का हैंडल, इलेक्ट्रिकल बोर्ड में देखो नीचे पे articles made up of thermosetting plastics. इसमें देखिए इलेक्ट्रिकल बोर्ड में लगा हुआ switches and plugs are there, तो स्विच एंड प्लग्स है है। सो ये switches and plugs and handles of the cookwares, cookware का हैंडल जो होता है, मान लीजिए पैन, फ्राइंग पैन का हैंडल plastic से होता है। और ये देखोगे प्रेशर कुकर का हैंडल वो भी plastic से होता है। So these utensil handles and तुम्हारा इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल स्विचेस, ये सब किससे बनता है ना, बेकेलाइट से बनता है, which is called the thermosetting plastics. Melamine is a versatile material. Versatile मतलब it has the many uses. Versatile का मतलब क्या चीज़ है? वर्सेटाइल मतलब बहुत सारे उसका यूज है, several uses, different uses, various uses. Melamine is a versatile material, it resist fire and can tolerate heat better than other plastics. ये फायर रेजिस्टेंस, इसमें आग नहीं लग जाता इतना आसान से, आग, आग लगेगा ही नहीं। And can tolerate heat better than other plastics. Other plastic से हीट बढ़िया टॉलरेट करता है, रेजिस्ट करता है। It is use for making floor tiles. नीचे जो टाइल बनता है वो फ्लोर टाइल बनाने में ये plastic का यूज करते हैं। किचन वायर्स, किचन में जो हैंडल वगैरह है, किचन फ्राइंग पैन है, ये सब चीज़ बनाने के लिए भी ये plastic को यूज करते हैं। Melamine is use for making floor tiles, kitchen wares and fabrics which resist fire. ये देखो थर्मोसेटिंग plastic का एग्जाम्पल से ऊपर में देखो articles made of thermosetting plastics. ये देखो किचन वेयर्स में होता है फाइबर का प्लेट होता है, थाली, फाइबर का टम्बलर भी होता है, फाइबर का प्लेट होता है, कुकवेयर का हैंडल होता है। ये देखिए प्लेट, खाने वाला प्लेट भी है, ये फ्लोर टाइल्स है। तो ये सब क्या चीज़ है, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस है। ये सब थर्मोसेटिंग plastic का plastic से बना हुआ है, ये मेलामिन एंड बेकेलाइट से बना हुआ है। तो अब हम लोग देखेंगे आर्टिकल्स मेड ऑफ थर्मोप्लास्टिक्स। ये देखो plastic कंटेनर डिब्बा, ये plastic वायर, ये वायर के ऊपर इंसुलेटर कवरिंग होता है, इंसुलेटर कवरिंग plastic का कवर होता है इसके ऊपर रेड और ब्लैक कलर का, उसके ऊपर और एक कवर ब्लैक कलर का किया गया है तो इलेक्ट्रिकल वायर के ऊपर। So this is thermoplastics, this can melted easily. अब हम लोग देखेंगे plastics as material of choice. Plastic को हम लोग बहुत चॉइस करते हैं, क्यों चॉइस करेंगे? If we think of storing a food item, water, milk, pickles, dry food etcetera, plastic containers seem most, seem most convenient. मतलब हम लोग अगर फूड को आइटम को स्टोर करना है, वाटर स्टोर करना है, मिल्क स्टोर करना है, पिकल्स को रखना है, ड्राई फूड फूड को रखना है, तो इसके लिए हम लोग plastic कंटेनर का बहुत यूज करते हैं। This is because of they are light weight. क्यों plastic मटेरियल का यूज करते हैं? Because they are light weight, हल्का होता है, लोअर प्राइस होता है, कम पैसा में मिल जाता है, सस्ता होता है, गुड स्ट्रेंथ भी है उसका, easily that can easy handling, उसको ईजिली हम लोग हैंडल भी कर सकते हैं, ये टूट जाने का भय नहीं रहता है। Being lighter as compared to the metals, plastics are used in cars, aircrafts and spacecrafts. Plastic से हल्का होता है मेटल के कंपैरिजन में, तो इसीलिए plastics are use in cars. Cars का बॉडी दिखे होंगे, स्कूटर का बॉडी दिखे होंगे, उसमें plastic यूज होता है। तो because they are light in weight, plastics are use in cars, aircrafts and spacecrafts too. The list is endless if you start counting articles like slippers, furnitures, decoration pipes, etcetera. जितने सारे मटेरियल हम लोग को दिख रहे हैं ना, सब plastic से ही बना हुआ है। और इसीलिए plastic का बहुत यूज है। Intensive uses of plastics are there और extensive uses of plastics are there. हम लोग बहुत plastic का यूज कर रहे हैं। तो plastic is non reactive. अब हम लोग देखेंगे plastic का <clears throat> दूसरा कैरेक्टरिस्टिक्स।
ये लाइट था, पहला वाला हम लोग देख लिए, पहला कैरेक्टर हो गया plastic. This is these are the plastic materials are और plastics are light in weight, हल्का होता है। अब हम लोग देखेंगे plastic in is non reactive, plastic react reaction नहीं करता है। जैसे metal, metals like iron get rusted when left expose to moisture and air. जब आयरन का मटेरियल को, या आप देखोगे आयरन हो, निकल हो, कोबाल्ट हो या एल्यूमिनियम हो, कोई भी मेटल अगर बाहर में बहुत दिन तक पड़ा रहेगा वो जल्दी रस्ट उसमें वो लग जाता है और कोरोशन होते रहता है और रिएक्टिव टू टू the ये वो रिएक्शन भी करता है। Metals like iron get rusted when left expose to moist moisture and air, but plastics do not react with water and air. Water और एयर के साथ plastic रिएक्ट नहीं करता है, इसीलिए plastic बहुत दिन तक टिकता है। They are not corroded easily, इतना आसान से कोरोशन नहीं होता है। That's why they are use to store various kind of materials including many chemicals. बहुत सारे केमिकल के साथ साथ बहुत मटेरियल को स्टोर करने में plastic का कंटेनर हम लोग यूज करते हैं। तो plastic is light, strong and durable also. तो आप लोग देखें plastic is very light, बहुत हल्का होता है एंड स्ट्रांग होता है, हाँ सख्त होता है, मजबूत होता है, ड्यूरेबल भी होता है, बहुत दिन लास्टिंग करता है। And can be moulded into different shapes and sizes, different shape size में उसको मोल्ड कर सकते हैं। It is use for various purposes, बहुत पर्पस कारण के लिए उसको यूज करते हैं। Plastics are generally cheaper than metals, metal से बहुत सस्ता भी होता है। They are widely use in industries and for household articles. Industry and household article के रूप में plastic का बहुत यूज होता है, इसको हम लोग यूज करते हैं। इसीलिए plastics are have the greater choice, plastic materials have the greater choice than that of the metals. Metal से हम लोग ज़्यादा plastic को ही यूज करते हैं। तो plastic are और अनदर कैरेक्टरिस्टिक ऑफ plastic से हम लोग यहाँ देखेंगे, plastics are poor conductors of of heat and electricity also. Plastics are poor conductors of heat and electricity, that is why electrical wires have plastic coverings. इसीलिए इलेक्ट्रिकल वायर में plastic coverings रहता है। And handles of screwdriver, screwdriver का handle are made up of plastics. आज आप लोग हम लोग देखेंगे handles of frying pans are also made up of plastics. तो plastic हमारा यह poor conductors of heat and electricity है, तो इसीलिए हम लोग उसको क्या करते हैं, उसको यूज करते हैं किसमें ना, इलेक्ट्रिक वायर का कवर में यूज करते हैं, स्क्रू ड्राइवर का हैंडल में, टेस्टर का हैंडल में plastic यूज करते हैं, फ्राइंग पैन्स को भी plastic से भी यूज करते हैं। फ्राइंग पैन को बनाने में भी हम लोग उनके हैंडल को बनाने में भी plastic यूज करते हैं। अब प्लास्टिक्स फाइंड एक्स प्लास्टिक्स ये जानते हैं क्या, did you know, आप लोग पहले जानते थे क्या? इसको देखिए, बहुत अच्छा चीज़ लिखा हुआ है। Plastics find extensive use in health care industries. Plastic का कहाँ कहाँ यूज होता है ना, plastics Have the extensive use in health care industries. Health care industry में plastic का बहुत यूज होता है। Some examples of their use are packaging of tablets. जो टैबलेट को पैकेज करते हैं उसमें plastic का यूज होता है। Threads use for stitching wounds. Wounds घाव स्टिच करने के लिए, अगर कहीं सीजरिंग हुआ है, ऑपरेशन हुआ है, उसको स्टिच करने के लिए जो थ्रेड ज़रूरत होता है वो plastic का थ्रेड भी यूज होता है। Syringes, doctors gloves and number of medical instruments, they are made up of plastics. Special plastic cookware is used in microwave ovens for cooking food. Food को कुकिंग करने के लिए स्पेशल plastic कुकवेयर यूज करते हैं। In microwave ovens the heat, the heat cooks the food but does not affect the plastic vessel. Plastic vessel को अफेक्ट नहीं करता हीट। इतना plastic साथ heat resistance, heat resistant that जो है plastic को हम कुकवेयर में यूज करते हैं, जो पहले हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं। Teflon is a special plastic on which oil and water do not stick. It is used for non-stick coating of the cookwares. याद रखना है, Teflon is a special plastic, very very important. Teflon एक, याद रखोगे, टेफ्लॉन एक क्या चीज़ है? <coughs> टेफ्लॉन ये जो देखो टेफ्लॉन, ये Teflon is special plastic on which oil and water do not stick. Teflon एक स्पेशल plastic है जिसमें ऑयल और वाटर स्टिक नहीं होता है। It is use for non stick coating on cookwares. Cookware में नॉन स्टिक कोटिंग के रूप में उसको यूज करते हैं टेफ्लॉन को। अब हम लोग देखेंगे fire proof plastics. Plastics are also fire proof. Fire proof मतलब आग नहीं पकड़, पकड़ता है। Although synthetic fibres catches fire easily, it is interesting to know that the uniforms of firemen have coating of melamine plastics to make them flame resistant. उसको देखोगे जो फायरमैन फाइट करता है फायर के साथ, उन लोग का जो, अ, कपड़ा पहनते हैं, उसका जो यूनिफॉर्म होता है, तो यूनिफॉर्म में एक मेलामिन plastic का कोटिंग रहता है, which is, uh, flame resistant, heat resistant. That's why they can be safe during fighting with the fire. अब हम लोग देखेंगे <clears throat> plastics and the environment. हमारा एनवायरनमेंट और pla-, plastic, कैसे plastic हम लोग हमको कैसे एनवायरनमेंट के साथ इको फ्रेंडली या एनवायरनमेंट, अ, के लिए हार्मफुल है। अब हम लोग देखें ये material which gets co-, decompose. Plastics, generally plastics, uh, they do not decompose easily. Plastic material आसान से decompose नहीं होता है। Uh, decompose, uh, मतलब, uh, उसका कंपोज और डिकम्पोज, जो पहले उसका जो मॉलिक्यूल है वो टूट टूट के सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट नहीं होता है। जो सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट नहीं होगा माइक्रो साइज मॉलिक्यूल, उसको डिकम्पोज नहीं कहेंगे, डिकम्पोज नहीं होता है। ऑर्गेनिक मटेरियल्स जो होते हैं वो सब डिकम्पोज होता है by the action of bacteria, bacteria and fungus. That's why bacteria and fungus को हम लोग डिकम्पोजर कहते हैं। तो इसलिए the material which gets decomposed through natural processes such as by the action of bacteria is called biodegradable. जो मटेरियल डिकम्पोज हो जाता है through the natural processes such as by the action of bacteria and fungus, these are called the biodegradable material. A material which do not easily decomposed by the natural processes is termed as non-biodegradable substances. Non biodegradable material कहेंगे जो डिकम्पोज नेचुरल प्रोसेस में डिकम्पोज नहीं होता है। अभी हम लोग देखेंगे टाइप ऑफ वेस्ट। हमारे चारों तरफ बहुत सारे वेस्ट जनरेट होता है। ये टेबल में देखिए बहुत सारे वेस्ट का नाम दिया गया है, लिस्ट दिया गया है, उसका approximate time to take to degenerate, approximate time कितना लेता है डिजेनरेट होने के लिए, नेचर ऑफ द मटेरियल है, उसका मटेरियल का नेचर क्या होगा, अब हम लोग देखेंगे। एग्जाम्पल हो गया, यहाँ देखो पहला है peels of vegetables and fruits, left over food stuff etcetera. Vegetable peels, fruit का पील्स छिलका, लेफ्ट ओवर फूड स्टफ जो खाना बच जाता है उसको अप्रोक्सीमेट टाइम कितना लगता है, वन टू टू वीक लगता है डिजेनरेट होने के लिए या डिसइंटीग्रेट होने के लिए या डिकम्पोज होने के लिए। सो that's why अगर वो एक से दो सप्ताह में वो डिजेनरेट हो जा रहा है वो मटेरियल को हम लोग कहेंगे बायोडिग्रेडेबल मटेरियल। बट देखो पेपर, देखो पेपर को दस से तीस दिन टाइम लगता है, ten to thirty days takes approximate time to degenerate, that's why this is also biodegradable material. अब cloth, cotton cloth, it takes two to five months, it is also biodegradable. And wood, it takes ten to fifteen years to disintegrate और degenerate, that's why it is also biodegradable material. इसका नेचर बायोडिग्रेडेबल। वुलन क्लॉथ्स ये अबाउट ए ईयर, लगभग एक साल में ये वुलन क्लॉथ जो है वो डिजेनरेट हो जाता है, इसलिए ये भी बायोडिग्रेडेबल मटेरियल का आ, अंडर में है। Tin, aluminium and other metal cans, देखो टीन में एल्यूमिनियम ये सब जो होता है ना, टीन हो, एल्यूमिनियम हो, कॉपर हो, आयरन हो, गोल्ड हो, सिल्वर हो, ये सब जो अदर मेटल, जो मेटल का कैन बनता है, अदर मेटल का कैन बनता है, वो सब जो है hundred to five hundred years लेता है approximate time for degeneration, for degenerate. इसी, इसलिए these are non biodegradable, ये आसान से डिग्रेड, डिग्रेड नहीं होता है, डिकम्पोज नहीं होता है। Plastic bags, it takes long time और several years, long very very long time और several years to degenerate, that's why these are non biodegradable at all. ये plastic मटेरियल्स और plastic बैग्स, plastic रैपर्स, ये सब नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल्स।
तो अभी हम लोग देखेंगे, since plastic takes several years to decompose, it is not environment friendly, it causes environmental pollution. Besides the burning process, um, the synthetic material is quite slow and it does not get completely burnt easily. In the process, it releases lots of poisonous fumes into the atmosphere, causing air pollution. मतलब यह क्या है, plastic material takes long time, मतलब several years to decompose. It is not environment friendly, it causes environmental pollution. Environmental pollution create करता है। उसका जब plastic मटेरियल को बर्निंग करते हैं, कम्प्लीटली बर्न भी नहीं होता है। It produces sooty flame, धुआं धुआं जैसे स्मोक निकलता है जलने वक्त। So that, that also contributes air pollution, atmosphere pollution. So that is why <clears throat> these, these, uh, releases during burning, the, this releases lot of, uh, poisonous gas, uh, poisonous fumes to the atmosphere, causing the air pollution. तो ये सब ये plastic का, उम, डिसएडवांटेजेस है, ये इको फ्रेंडली नहीं है फॉर the environment, environment के लिए इको फ्रेंडली नहीं है। अब हम लोग देखें plastic से कैसे हम लोग को और नुकसान पहुंचता है, हजार्ड क्या क्या होता है। कभी-कभी आप लोग देखे होंगे garbage dump where animals are eating garbage. कभी-कभी देखे होंगे कहीं कहीं plastic के गार्बेज है या कुछ भी ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक मटेरियल का गार्बेज रखा हुआ है, डंप किया गया है, वहाँ कुछ एनिमल जाके उसके ऊपर फीडिंग करते हैं, खाते हैं। जैसे काव है, बफालो है, वो जो है गार्बेज में जाके खा, खाता है, कूड़ा कचरा से जाके खा, खाता है। In the process of eating the food waste, they swallow materials like polythene bags and wrappers of food. Polythene bag और फूड का रैपर को भी वो सब गार्बेज से खा जाता है। कौन खा जाता है ना, सम एनिमल्स लाइक गोट कहो, काव कहो, बफालो कहो, एक्सेट्रा कहो, है ना। तो कभी-कभी इसका अगर वो plastic मटेरियल को या रैपर्स को या plastic पॉलीथीन बैग को अगर खा जाएंगे, ले जाएंगे, उसका परिणाम क्या होगा जानते हो? The plastic material choke the respiratory system of these animals. ये एनिमल का रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है, सांस लेने वाला रेस्पिरेटरी सिस्टम को चोक कर देता है, ब्लॉक कर देता है, और forms a lining in their stomach and can be cause of their death also. Stomach में एक लाइनिंग बना देता है, that's why this can cause the their death also, उसका डेथ भी कॉज कर सकता है। The polythene bags carelessly thrown here and there are responsible for clogging the drains. जो पॉलीथीन बैग को हम लोग केयरलेसली इधर उधर फेंक देते हैं, they also causes clogging of the drains. Drain का भी, अ, फ्लो को भी, ड्रेन को भी क्लॉग कर देता है, ब्लॉक कर देता है। Uh, sometimes we are very careless and throw the wrappers of the chips, biscuits and other eatables on the road or in parks or picnic places. कभी-कभी हम लोग देखिए इतना केयरलेस हो जाते हैं एंड हम लोग क्या करते हैं, रैपर चिप जो चिप्स खाते हैं, कुरकुरे खाते हैं, बिस्किट्स खाते हैं, उस सब का ईटेबल आइटम का जो रैपर्स होता है, कवर होता है, उसको रोड में या पार्क में या पिकनिक प्लेसेस में फेंक देते हैं। तो फेंकने में क्या हो जाएगा, तो you know you you it takes a long time to degenerate, long time लेता है डिजनरेट होने के लिए। या और ये एनिमल इसको अगर खा जाएगा तो उनका रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में प्रॉब्लम होगा, ब्लॉक हो जाएगा, क्लॉग हो, चोक हो जाएगा और उसका डेथ भी हो सकता है। तो आज ए रिस्पॉन्सिबल सिटीजन व्हाट हम लोग क्या क्या मेजर्स ले सकते हैं, क्या क्या स्टेप ले सकते हैं for avoiding plastics, avoiding और minimising the use of plastics. तो plastic के यूज को मिनिमाइज जितना करेंगे तो ये प्लेसेस को, एनवायरनमेंट को हम हम लोग उतना plastic फ्री कर पाएँगे और ये हमारे एनवायरनमेंट को पॉल्यूशन फ्री भी रख पाएँगे। तो कैसे, what are the methods, कैसे कैसे हम लोग मिनिमाइज करेंगे, the methods of minimising plastics, plastic का यूज को मिनिमाइज कैसे कर सकते हैं। अब देखेंगे पहला point, avoid the use of plastics as far as possible. हाँ, avoid the use of plastics as far as possible, जितना संभव हो plastic का यूज को हम लोग अवॉइड करेंगे। Make use of the bags made up of cotton और जूट, कॉटन और जूट से बना हुआ बैग का यूज करेंगे। When you go for shopping, the जब शॉपिंग के लिए जाएँगे कॉटन का बैग या कोई जूट का बैग हम लोग को लेकर साथ में जाना चाहिए। The biodegradable and non biodegradable waste should be collected separately and disposed of separately. Biodegradable substance और नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस को दोनों को दो अलग अलग डस्टबिन करके इसको कलेक्ट करना चाहिए। बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस डिग्रेड हो जाएगा और नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस को हम लोग क्या करें, रिसाइकल कर सकते हैं। It is better to recycle the plastic waste waste plastic waste को रिसाइकल करना अच्छा रहेगा। Most of the thermoplastics can be recycled, thermosetting plastics can not be recycled easily. हाँ, तो कौन कौन मटेरियल इजीली रिसाइकल हो पाएगा उसको दोबारा हीट करके, मोल्ड करके, मेल्ट करके, रिमोल्ड, रीसेप कर सकते हैं, उसका एक आप लोग लिस्ट बना सकते हो। तो इसीलिए हम लोग को plastic के यूज को कम करने के लिए, लिम मिनिमाइज करने के लिए, लिम का इसको रिड्यूस करने के लिए क्या क्या करना चाहिए। आज सीनियर, आज रिस्पॉन्सिबल सिटीजन, एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन के नाते क्या क्या हम लोग को करना पड़ेगा ना। <clears throat> Remember the five R principles. Five R principle क्या कहता है ना, R stands for reduce, reuse, recycle, recover and refuse. So these are the five R principles. मतलब रिड्यूस, पहला हो गया रिड्यूस, तो मतलब we have to reduce the use of plastic. Plastic के यूज को बहुत मिनिमाइज करेंगे, मिनिमम करेंगे, रिड्यूस करेंगे। रीयूज करेंगे, घर पे जो plastic का कंटेनर है, plastic का बटल है, plastic मटेरियल है, उसको दोबारा यूज कर सकते हैं। एग्जाम्पल, अगर एक डिब्बा में तुम्हारा चॉकलेट था, चॉकलेट का डिब्बा plastic में बेच रखा जाता है, तो वो plastic का डिब्बा को हम चॉकलेट ख़त्म होने के बाद उसको लेके उसमें शुगर रख सकते हैं, नमक रख सकते हैं, सॉल्ट रख सकते हैं, या कुछ ड्राई फ्रूट्स फूड भी हम लोग उसका अंदर रख सकते हैं, तो इसको रीयूज हो गया। रिसाइकिल भी कर सकते हैं। जो plastic जो टूट गया, फट गया, वियर हो गया, टीयर हो गया, उसको हम लोग दोबारा इसको क्या कर सकते हैं, रिसाइकल यूनिट को भेज के वहाँ फिर मेल्ट करके दोबारा उससे भी नया plastic बना सकते हैं। फर्दर उसका plastic का जितना पहले फॉर्मेशन हुआ था उतना ही उनका कंटेंट रहेगा, उसका न्यू ज़्यादा अमाउंट ऑफ plastic का फॉर्मेशन नहीं होगा। तो इसीलिए हम लोग पहले रिड्यूस करेंगे, यूज नहीं, कम यूज करेंगे, रीयूज करेंगे, दो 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 बार तीन बार जब तक ज़रूरत पड़े तब तक उसको रीयूज करते रहेंगे, रिसाइकिल भी करेंगे, रिकवर करेंगे, कहीं पड़ा हुआ है उसको रिकवर कर सकते हैं, एंड रिफ्यूज भी करेंगे। रिफ्यूज करेंगे अगर plastic का मटेरियल कोई दुकानदार दे रहा है, कहीं plastic का पॉलीथीन रैपर्स ये सब मिलता है, पॉलीथीन बैग्स कंटेनर मिलता है, उसको हम लोग रिफ्यूज भी करेंगे ना, हम अपना जूट बैग या जूट कंटेनर या मेटालिक कंटेनर में हम लोग उसको लेंगे, बट plastic को दुकानदार को मना कर देंगे हम लोग। You should not, we should encourage the shopkeeper not to provide the plastic bags और plastic containers, plastic container, plastic bag, polythene देने में मना कर देंगे। सो ये हैबिट को डेवलप करेंगे तो we can have the environment clean और environment free from plastics. Develop these habits which are environment friendly. अब हम लोग क्या करना चाहिए, fibre wise, do not throw the plastic bags in the water bodies और on the road. Plastic bag को रोड में या वाटर बॉडी में नहीं फेंकना चाहिए। Take a cotton carry bag और jute bag while going to the going for shopping. अगर बाजार में जा रहे हैं, मार्केट कर मार्केट में जा रहे हैं, उस समय अपने साथ एक कॉटन बैग या जूट बैग लेके जाएं। Try to minimize the use of plastic materials. Plastic material को मिनिमाइज करेंगे उसका यूज को। Use steel lunch box instead of a plastic one. Plastic lunch box के जगह में हम लोग स्टील लंच बॉक्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये था हम लोग का <clears throat> synthetic fibre and plastic. तो इसका हम लोग पढ़ लिए सिंथेटिक मटेरियल क्या चीज़ है, आर्टिफिशियल क्या है, सो सिंथेटिक फाइबर क्या है, कहाँ से बनता है, कैसे बनता है, क्या what are the synthetic fibres, example सब सिंथेटिक फाइबर्स, नाइलॉन, रेयन, उसका डिस्कवरी, उसका प्रिपरेशन और उसके यूजेस। सिंथेटिक फाइबर का ज़्यादा प्रीफर हम लोग क्यों करते हैं, उसका एडवांटेजेस क्या है, प्रॉपर्टीज और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सिंथेटिक फाइबर दिखे। उसके बाद हम लोग फिर अगेन देखे प्लास्टिक्स क्या है, तो प्लास्टिक्स का कट टाइप ऑफ प्लास्टिक्स, उसमें उसका अरेंजमेंट के हिसाब से लीनियर plastic और क्रॉस लिंक्ड plastic हम लोग दिखे थे। फिर उसके बाद हमने दिखा <clears throat> Thermosetting plastics, thermo plastics, thermoplastics and thermosetting plastics, examples of thermoplastics, PVC and polythene, examples of thermosetting plastics, ये हो गया मेलामिन, बेकेलाइट, टेफ्लॉन, इसका यूजेस। अब फिर उसके बाद हम लोग देखें plastic के कैरेक्टरिस्टिक्स। plastic के कैरेक्टरिस्टिक्स में हम लोग देखें they are light, they are plastics are non corrosive, they are non reactive, they are strong, durable, he plastics are poor conductors of heat and electricity. उसके बाद biodegradable material, non biodegradable material, plastics are non biodegradable, they are not eco friendly. तो plastic का हजार्ड कैसे है, plastic use करने में क्या क्या परेशानियाँ होता है, उसके एनवायरनमेंट को कैसे पॉल्यूशन करता है, और plastic गार्बेज से अगर कोई ग्रास ईटिंग एनिमल या हर्बिवोरस एनिमल plastic को कंजप्शन कर लेता है, खा जाता है, उसका कंसिक्वेंसेस क्या होता है, परिणाम क्या होता है, ये सब जानने के बाद कि हम लोग समझ में समझ गए plastic को कैसे मिनिमाइज करेंगे, यूज ऑफ plastic को, और four four R principle, five R principle क्या चीज़ है, ये सारी चीज़ के बारे में हम लोग डिस्कशन किए हैं। तो आशा करता हूँ ये टॉपिक कुछ हद तक समझ में आया होगा। आ, आ, फिर इसके बाद हम लोग देखेंगे क्वेश्चन आंसर डिस्कशन करके। धन्यवाद।